तो फ्रेंड्स, एक्जाम से भी इस चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है अभी तक आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और more update के लिए, नहीं नहीं updates के लिए इसके bell icon को प्रेस करें आज हम आपके सामने calendar का topic लेके आएं जिसमें कि पिछले class के अंदर हमने देख लिया था कि वाई concept समझ लिया था और दो type के question देख लिये थे अब next type के question पर चलते हैं उस concept पे base ही तो उस concept पे 0 से लेके मैंने 6 तक आपको number दिये थे जिसमें Sunday 2 लेके क्या बताया गया था 6 number पे Saturday आ जाएगा बीच में Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday तक आ जाएंगे जैसे यसे number बढ़ जाएंगे 2, 3, 4, 5 ठीक है ये Monday, ये Tuesday, ये Wednesday, ये Thursday, ये Friday और 6 number पे क्या जाएगा Saturday, ऐसे ही एक concept बताया था जिसमें 100 years का पेर लिया थे, फिर इसके बाद 200 years का पेर लिया था, फिर 300 years का, फिर 400 years का, ये पेर लिया थे, अब इसमें क्या था, 100 years में हमारे पास विशम दिनों की संख्या कितनी थी? 5, क्या थी? विशम दिन, यानि odd days, फिर बात करें हम, 200 की, तो 200 में कितने विशम दिन थे? 3, ठीक है? 300 में कितने थे? 1, 400 में कितने थे? 0, ठीक है? जैसे जैसी years बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे जो विशम दिनों की संख्या है, वो घटती जाएगी. जैसे देखो, पहले 5 था, कितना था? पहले विशम दिनों की संख्या 5 थी, फिर 5 से विशम ही संख्या आएगी, लेकिन 3, फिर 3 से 1 और 1 से 0, ठीक है? यह हमें दो चीज़े याद रखनी है, कब? जब हमें direct day पूछा जाएंगे? क्या पूछा जाएं? direct day पूछा जाएंग जैसे कि हमें पूछ लिया जाएं कि 14th April 1994 को कौन सा week day था? यानि कौन सा वार था? तो हमें मालूम करना है, तो हम देखेंगे, यह जो 1994 वाला जो वर्स है, वो अधूरा है, क्योंकि वो सिर्फ कहा तक जा रहा है? वो सिर्फ 14 April तक जा रहा है, कहा तक जा रहा है? 14 April तक, तो 1994 को मैं अलग लिख लूँगा, ठीक है? अब कहा तक बात करेंगे? 1994 तक पहुँच ले के रहे हमें कहा तक जाना होगा? 1993 तक, कहा तक जाना होगा? 1993 तक, तो मैं इसके पेर बना सकता हूँ, 1600 प्लस 300, तो कितने होगे? 1900 और फिर कितने आगे? 93 अब बात यह 1600 की लिख दिया सर, आपने 1600 इसले लिखा, क्योंकि मेरे पास सबसे बड़ा पेर कितने का है? 400 वर्स का है, तो 400 से 16 का है ना, फैक्टर है, 400, 400, 400, 400, यानी 400 into 4, तो कितने हो जाएंगे? 1600 हो जाएंगे ने, और एक 400 के लिए कितना है? 0 है, तो 4 के लिए कितना हो जाएगा 1600 के लिए भी क्या हो जाएगा? 0, 300 के लिए odd day कितने है? 1, ठीक है? अब 93 में मुझे odd day निकालने है, तो आपको एक concept कराया था, जब मैं 100 सालों का, यानी 100 वर्सों के विसम दिन निकाल रहा था ना, तो उस टाइम कराया था, तो उस टाइम क्या concept था? कि मुझे leap year मालूम हो ने चीए है, और क्या मालूम होना चीए? नार्मल year, तो जैसे ही मुझे ये मालूम करना है, तो मैंने क्या किया? 93 में किसका भाग दिया? 4 का, क्यों दिया? क्योंकि हर चौथे वर्स में क्या हो जाता है? leap year हो जाता है, तो 4, 2, जा 8, कितना बचा? 1, 3 निचा आया? 4, 3, जा लेखते हैं, भागफल, कितना आया? तो जो ये भागफल आया, यही क्या है? leap year, यानि 23 leap year है, तो एक leap year के लिए 2 दिन होते हैं, तो 23 के लिए multiplied by 2 हो जाएगा, अब 93 में से 23 क्या है? leap year, तो कितने बचे? 70, वो क्या है? normal year, तो normal year 70 है, तो उनको किसे multiply कर देंगे? किसे multiply करें धेंगे? 1 से, क्योंकि हर normal year में कितने विशम दिन होते हैं, कितने odd day होते हैं? 1, ठीक है? तो यह कितना हो जाएगा? 46, और यह कितना हो जाएगा? 70 हो गया? तो यह कितना हुआ? 6, 7 और 4 कितने होगे? 11, प्लस 1, इसका आ गया, तो कितने होगे? 117, यह क्या है? odd days, यानि वि 1994 की कहा तक जाऊंगा मैं उसमें 14th April तक तो जनवरी, February, March और April जनवरी की बात करूँ जनवरी कितने की है 31 की February 1994 है तो यह लीप यह होगा है नॉर्मल यह होगा क्यों क्यों क्योंकि जब मैं 94 को डिवाइड करूँगा किसे 4 से तो पूरा पूरा नहीं divisible होगा तो यह 28 की February है March कितने का है 31, April कितनी तक 14 तक तो देखो मैं 28 को तो 0 लिख दूँ कोई दिक्कत है क्या नहीं दिक्कत है क्यों क्योंकि जब मैं 28 में 7 का भाग दूँगा तो चार बार पूरा पूरा चला जाएगा और सेस फल क्या बचेगा 0 जब 7 का भाग देते हैं तो भाग फल नहीं देखते हैं रिमेंडर देखते हैं तो 0 बचेगा तो 0 लिख दी ऐसे ही देखो 14 में जब 7 का भाग दूँगा तो इसमें भी रिमेंडर कितना बचेगा 0 31 के लिए 3 31 के लिए 3 क्योंकि 28 के बाद 39 30 31 28 दिन तो हट जाएंगे 3 दिन ऐसे बचेगे जो सब्ता नहीं बना रहे तो 3 इसमें 3 इसमें तो कितने आगे 6 मुझे 6 यहां से मिल रहे है और 117 यहां से मिल रहे हैं कितने मिल रहे हैं 6 यहां से 117 वहां से कितने हो जाएंगे 7 और 6 3 23 123 ये दोनों मिलके कितने हो गे 123 plus 6 कितने हो जाएंगे 123 आगे न अब क्या करना है 123 मेरे पास क्या है और डेज आगे कब तक 14 अपरेल 1994 24 तक तो मैं क्या करूँगा 123 में क्या करूँगा 7 से भाग दे दूँगा 7 बंजा 7 7 से भ़़टीनच 7 7 49 कितने बच गे 4 कितने वी सम दिन बच गे मेरे पास 4 वी सम दिन बच गे और 4 वी सम दिन पर क्या है देखो Thursday तो 14 फलवरी 1994 को क्या है Thursday क्या है Thursday यानि की गुरुवार ठीक है तो इस टाइप से direct date का निकाला जाता है, अब एक टाइप और आता है, जिसमें क्या होता है reference date day होता है वो किसमें होता है यह dependent होता है reference day के ओपर कैसे जैसे कि मुझे दे दिया जाता है जैसे मान लो दे दिया जाए 21 March 1991 को Wednesday था 21 March 1991 को क्या था Wednesday था तो पूछा जाए 21 March 1993 को कौन सा वार होगा कौन सा week day होगा तो अब देखो यह तो क्या है same date का है क्या है यह same date का तो हम इसमें क्या करेंगे year to year जाएंगे year to year अब देखो यह जो 1991 है इसमें फरवरी 1991 से नहीं जाएंगे देखो 1991 से गए कहा तक 1992 और कौन सी date तक जाएंगे 21st March क्योंकि date कि से शुरूई थी 21st March से शुरूई थी हुई थी जुरूँ तो 21st March 1991 से 92 तक जाएंगे तो फरवरी इसमें यह जो एक साल है यह एक साल था इसमें फरवरी किसकी काउंट होगी 92 की तो 92 की जो फरवरी थी वो लीपियर में काउंट होगी यह Normal Year में वो लीपियर में होगी क्यों? क्योंकि 92 है वो क्या है? लीपियर है क्या है वो? लीपियर है तो जैसे 92 लीपियर में आएगा तो क्या हो जाएगा? इसमें 2 विसम दिन मिल जाएंगे, कितने विसम दिन मिल जाएंगे? 2, ऐसे ही फिर 90, मुझे जाना कहा तक है, 1993 तक, और same date है, देखो, 1993, तो कितने विसम दिन, यह 365 दिन का हो जाएगा यह year, तो इसमें कितने विसम दिन मिलेंगे? मुझे 1, तो total कितने ह होगे 3, देखो सालों का difference यानि years का difference तो कितना है 2, लेकिन विसम दिनों का difference कितना आ रहा है, 3, अब जब difference 3 आ गया तो क्या करेंगे, Wednesday starting year है, तो Wednesday के बाद 3 दिन और count कर लो, Wednesday के बाद क्या हो जाएगा, Thursday, Friday, Saturday, तो 1993 को कौन सा बार होगा, Saturday, कौन सा बार होगा, Saturday, ठीक है, तो यह किस टाइप का हो गया, एक टाइप और देखो, इसमें क्या होगा, जैसे कि यह 21 March मेर को 1991 दे दिया, अब वो कह देगा, 2 April, 1993 की बात करेंगे हम, तो इस दिन कौन सा week day था, अब देखो, अब देट अलग आ रही है, डेट मैच नहीं कर रही, तो हम क्या process यूज मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं, 21 March, 1991 लिख लो, 1992 लिख लो, 1993 लिख लिख लिया, अब 1993 हम कहा तक जाएंगे, 21 March तक जाएंगे, चलेगे, अब 1993 में, यहां तक का तो हमने जैसे पिछे solve किया था, प्लस 2, एक तो इधर तो 2 मिला था, और इधर क्या मिला था, एक, ठीक है, इस तारिक तक मिला था, अब March कितने दिन की होती है, 31 days की होती, जिसमें से कितने जा चुके, 21 जा चुके, तो March में कितने दिन बचे, 10 दिन, अब April बची, April में कितने दिन, 2 दिन, अपरेल के 2 दिन हो, लिख लो तो कितने हो जाएंगे, 12, यानि 21 March के बाद, 2 April तक जाने में, मुझे कितने भी सम दि मिल रहे है 12 और यहां तक कितने मिल रहे थे मुझे 3 तो दोनों को इनको जोड़ लो 12 प्लस 3 कितने हो जाएंगे 15 odd days मिल गे 15 तो 15 में फिर क्या करेंगे 7 का divide करेंगे 7 तू जा 14 कितने विशम दिन बचे 1 यानि Wednesday के बाद सिर्फ 1 दिन count होगा और क्या जाएगा इसका अंसर sorry इसका अंसर क्या जाएगा Thursday क्या जाएगा इसका अंसर Thursday तो जैसा कि हमने आज देखा हमने 3 तरह के question देख लिए तो हमें ऐसे ध्यान रखना है कि normal day एक तो direct date बता दिया तब कैसे solve करना है और एक reference day और कहना चाहता हूं हमारे paid courses launch हो चुके हैं उन्हें आप www.examswave.com से purchase कर सकते हैं Thank you very much